Hello guys, welcome back to my channel EasyMech Concepts. आज के वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ देखने वाले हैं GTU के regarding. So yes, GTU offline परीक्षा ત્રણ તબક્કામાં લેવાશે। मतलब GTU जो है अपनी एग्ज़ाम तीन फेजेस में लेने वाली है। और यहाँ पे सबसे बड़ा न्यूज़ है कि एक क्लाસ में पंद्रह વિદ્યાર્થીઓ બેસાડવામાં निर्णय, मतलब एक क्लास में फिफ्टीन स्टूडेंट्स ही होंगे। जैसे कि नॉर्मली जो है थर्टी स्टूडेंट्स होते थे एक क्लास में नॉर्मल सिचुएशन में। सो अब क्या होगा कि एक क्लास में जो है फिफ्टीन ही स्टूडेंट्स रहेंगे। સો પ્રથમ તબક્કાને પહેલી, બીજી તબક્કા પંદર અને ત્રીજા તબક્કાની પરીક્ષાઓ પચીસ જનવરીથી લેવાશે। सो यस, फर्स्ट सेशन में क्या, फर्स्ट फेज़ में जो है फर्स्ट जनवरी से एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, सेकंड फेज़ का फिफ्टीन जनवरी से और थर्ड फेज़ का ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी से एग्ज़ाम जो है शुरू होने वाला है। सो, आपको पता ही है कि GTU जो है ऑफलाइन परीक्षा मतलब ऑफलाइन एग्ज़ाम लेने वाली है। सो थ्री फेजेस में वो होने वाला है। फर्स्ट जो है फर्स्ट जनवरी से शुरू होगा, सेकंड जो है फिफ्टीन जनवरी और थर्ड जो है ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी से। फर्स्ट जनवरी से कौन कौन से एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं? सो यहाँ पे फर्स्ट जो है फर्स्ट जन से जो है M E, M B A, M C A, B pharm, इन सारे जो स्टूडेंट्स हैं उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं। Then fifteen जनवरी से, फिफ्टीन जनवरी से किसका डिप्लोमा यूजीની પરીક્ષાઓ લેવાશે અને છેલ્લા અંતિમ પચીસ જનવરી ત્રીજા તબક્કાની પરીક્ષાઓ શરૂ થશે। सो डिप्लोमा और यूजी का लगभग फिफ्टीन जनवरी से शुरू होगा और थर्ड फेज़ जो है ट्वेंटी फाइव जनवरी से होगा। मतलब बैचलर्स जो है कुछ स्टूडेंट्स के जो है यूजी के एग्ज़ाम फिफ्टीन जनवरी से होंगे और कुछ स्टूडेंट्स के जो है एग्ज़ाम ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी से होंगे। सो अभी ये डिसाइड नहीं है कि कौन से सेमेस्टर का कब एग्ज़ाम होगा और बीई का कब होगा या एग्जैक्टली डिप्लोमा का कब होगा। डिप्लोमा का क्या है यहाँ पे फिफ्टीन जनवरी से होगा, बट बीई का अभी कोई फिक्स नहीं है कि कब से शुरू होगा। सर्कुलर आ जाएगा कुछ दिनों में, मतलब लगभग दस दिन पहले यानी फिफ्थ जनवरी या आप समझ सकते हैं फिफ्टीन जनवरी, मतलब जनवरी में फर्स्ट वीक या सेकेंड वीक में ही आपका जो है सर्कुलर आ जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि सर्कुलर की सबसे जल्द इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचे तो आप मेरे चैनल को इसी वक्त सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन और अपडेट्स मिलती रहे। यहाँ पे वो भी लिखा है कि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स विरोध कर रहे हैं एग्ज़ाम का, ऑफलाइन एग्ज़ाम का, बट GTU जो है एग्ज़ाम कैंसिल करने के मूड में नहीं है इस वक्त तो, और जो है ऑफलाइन एग्ज़ाम ही लेना चाहती है। फेज़ वाइज और जो है सारे गाइडलाइंस का प्रॉपर फॉलो करते हुए जो है एग्ज़ाम लेने का निर्णय लिया है उन्होंने। और एग्ज़ाम का जो है एक डिटेल उन्होंने एसओपी बनाया है जो सारे स्टूडेंट्स को या सारे कॉलेजेस को फॉलो करना पड़ेगा। लगभग तीन तीन, दो, तीन पेज का उन्होंने एक सर्कुलर दिया था जिसमें उन्होंने डिटेल्ड गाइडलाइन दिया था कि क्या क्या चीज़ें फॉलो होंगी और क्या क्या चीज़ें, चीज़ों का ख्याल रखा जाएगा। सो उसके ऊपर भी मैंने डिटेल्ड वीडियो बनाया है, आप उससे भी चेक कर सकते हैं। So thank you so much guys for watching this video. और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thank you so much.